उमनमाई शिवायव विशाखा नक्षत्र के नक्षत्र स्वामी ब्रिहस्पति दे हैं, आज के जन्मे जातक सुंदर, स्वाभिमानी, बात चीत करने में प्रमीर, सत्रुवों पर बीजय पाने वाले और सौमे सभाव के होते हैं, ऐसे जातक आकर्शक, आस्थावादी, इश्वरभक्त, परंपरा अच्छे कारियों की प्रसंसा करने वाले, प्रभावसाली, व्यक्तित वाले, न्याय प्रिये, प्रतिभावान, व्यापार आदि में रुची रखने वाले, स्वाभिमानी और उच्चा विलासी होते हैं, जदि सहयोगी लगन रहा ब्रिहस्पति, शुक्र और मंगल की इस् रिष्टिक रासी का मिला जुला प्रभाव प्रारंब हो जाएगा, दोपहर तक आज भी सुर्य और सुक्र की यूति चंद्रमा के साथ बनी रहेगी, मगर दोपहर बाद चंद्रमा की यूति, बुद्ध और ब्रिहस्पति के साथ कायम हो जाएगी, जिससे कारे छेत्र में सकारात्मक उत्साह बना रहेगा, सरकारी और विभागी सहयोग जारी रहेगा, रुके हुए काम संपन्ध होंगे, मगर राहु की पंचम द्रिष्टि पढ़ने की वजह से यदा कदा भ्रम की सिति, मन में नकारात्मक विचारों का पैदा होना, उत्साह, हिंता और सामान ग मगर अब मंगल का राशी परिवर्तन मकर से कुम्भ में उत्तरा साढ़ा नक्षतर में हो चुका है, जिसके नक्षतर स्वामी सूरेदेव है, प्रतेक जातकों पर कुम्भ राशी के मंगल का प्रभाव उनके अपने-पने कारकों और महादसा के अनुसार पढ़ता रहेगा आगे आने वाले दैनिक राशी फल में हम प्रतेक राशी पर कुम्भ राशी के मंगल का ख्या प्रभाव पड़ेगा इसकी चर्चा करेंगे, कल हम दैनिक राशी फल के साथी साथ मेश राशी पर कुम्भ के मंगल का लाव और हानी की चर्चा विस्तार पूर्वक करेंगे पर दोने ना रचनात्मा क्रिया सिल्था में मदद करेगा और राथिक योजनाय फलिभूत होंगी। साजेदारी में लाव मिलेगा उच अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा। पारिवारिक सुख सांती और मा के स्वास में सुधार महसूस होगा। मगर मानसिक संवेदन सिल्था बनी रहेगी। वित्ती ये संकट भी संभव है। विद्याथियों के लिए आज का दिन साम्माने रहेगा। छोटी यातुराओं का योग बनता है। स्वास संबंधी सावधानी बनाए रखें और वाहन सावधानी से चलाएं। प्रिश रासि के जात्मों को कारेच शेत्र में उपलब्धी हासिल होगी। आपके रासि स्वामी सुक्र छठमें भाव में सूरे के साथ चलना है। पर चंद्रमा दो पहर तक तुला में ततपस्चात, नीच रासि, ब्रिश्चिक रासि में गुरू के साथ चलते रहेंगे। स्वास पर विशेश ध्याम दें, हलाकि नई कार्योजनाओं के लिए समय अनकूल है। नीजी निवेस लावदाई रहेगा, आर्थिक मामलों में सहयोग बना रहेगा। प्रतियोगी भावनाविक्सित होगी, बहुत प्रतिक्षित कार्योग पूरे होंगे। अभिकारीयों का सहयोग कायम रहेगा। मगर पारिवारिक चिंता और मन में नकारात्मक विचारों का उतार चढ़ाओ भी संभावित है संतान संबंधिश्चु समाचार मिल सकता है सिक्षा प्रत्योगिता में सफवता मिलेगी और वह वाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मिथुन रासिके जातों के व्यावसाई कुथान और नई कार्योजनाओं के लिए समय अनकूल है साजेदारी के काम आज के लिए लाग दायक रहेंगे अधूरे कारे पूरे होंगे सरकारी काम काज में सक्री भागिदारी बनी रहेगे आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा मगर दोपहर बाग, चंद्रमा, बुद्धवा, गुरु की जूती छठमे भाव में होने से कुछ कामों में अनावर्शक, गलत निरणे और कारे छेतर में अवरोध के साथ सहयोग में कमी भी संभावित है शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी और नई जानकारी हासिल करने में मदद मिलेगी मगर नकारात्मक विचारों वाले ब्रतियों से दूर रहे, मन थोड़ा अर्षान तरह सकता है खाने पीने में सावधानी बढ़ते और साथ सम्मधी जटिलताएं बढ़ सकती है करकरासि के जात्कों के लिए उच्च धिकानियों का सहयोग मिलता रहेगा उत्साह कारे उर्जा मन मुताविक बनी रहेगी और नीजी निवेश के लिए आज का दीन अनुकूल रहेगा आर्थिक लाव आपके प्रयासों के उपर निर्भर करेगा मानसिक चिंता और मन के नकारात्मक विचारों में सुधार मिलेगा परिवारी क्रेड़ना से उत्साह में बिद्धी होगी मगर पहल करने की प्रवरीप्ती प्रभावित होगी हाला कि सत्रु पक्ष कम्जोर रहेगा नियायला या समन्धित कामों में सफलता मिलेगी अध्याथियों को अर्ध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा मगरवाद विवाद संबंधी आवसक सावधानी बनाए रखें और नीजी रिस्तों में सकारात्मक सोच बनाए रखें सिंग राशी के जात्यों का उर्जास्तर और द्रिणिश्वास बना रहेगा और मानसिक रूप से अपने आपको स्वस्त महसूस करेंगे हाला कि ब्यावसाईक योजनाओं में इस्तिरता आएगी और विकास के मार्ग प्रसर्ष्थ होंगे विभागी करमचारियों का सहयोग मिलेगा और सरकारी कामकाज पूरे होंगे आर्थिक वक्ष सामान रहेगा मगर वाद विवाद संबंधी मामले दोसा रोपन और पारिवारिक तनाओं के इस्तिती भी संभावित है हला कि ग्रियोप योगी वस्तों में ब्रिद्धियोगी और नीजी निवेश लाफदायक रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन अनकूल है अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा कन्या रासी वाले जात्कों के लिए आज का दिन कारेच्छमता को बढ़ाने वाला होगा उर्जा और आत्मिश्वास रचनात्मक कारियों में खर्चोंगे और सफलता मिलेगी नई कारियों जनाओं के लिए समय अनकूल है साजेदारी के कामों में भी लाव संभव है मित्र वसायोगियों से भी लावकारी प्रस्ताव मिल सकते हैं अच्छे कामों में निवेश का योग बना हुआ है मगर आर्थिक निरने लेने में सावधानी रखनी चाहिए मा के स्वास के प्रती चिंता संभावित है साथी साथ अपने स्वास पर भी से सदावना सावधानी बरते है मौसम संभन्धी परेशानियां खास तोर से तचा संभन्धी दिकते आ सकती है तुला रासे के जात्कों के लिए आज का दिन खास होगा सुल, सुक्र की यूती आपकी रासी पर बनी हुई है जिसका मिला जुलाफल परयासों को बढ़ाने वाला मानसिक, संतुष्टी और आत्मिश्वास की इबिद्धी करने वाला होगा कार्योजनाय सफलता पूरवग पूरी होंगी कुछ अतिरिक विजिम्यदारी और नीजी निवेश का योग बना हुआ है आर्थिक लाह मन मुताबिक मिलता रहेगा मगर कार्योजनाओं में अडचने सरकारी आउरोण और वाल विवाद से बचें और नकारात्मक विचारों वाले व्यक्तियों से दूरी बना कर रखें संतान संबंधी मामलों में सहीवग मिलेगा और सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुपूल रहेगा बिश्यक राशे वाले जात्मों के लिए आज का दिन कारेश्यली में सकारात्मक विव्या और काम करने की छमता को बहाने वाला होगा सुभकारियों में आ रही अडचने खत्म होंगी और आठिक लाव मन मुताबिक मिलता जाएगा साजेदारी लावदायक रहेगी संबन्दित मामलों में यात्रा संभावित है ब्यावसाई के स्थित्ता कायम रहेगी रचनात्मक पहलु सकरी रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा सिच्छा प्रत्योगिता में सफलता संभावित है कुछ कामों में रुकावट हो सकती है मगर अधितर प्रयास सार्तक होंगे और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुपूल रहेगा धनुराशिके जात्कों को कारेच शेत्र से संभंधित मामलों में सावधानी अपेपचित है अनावसक विवाद और रुकावटें संभावित है हला कि आपके महनद के अनुरोपी और जिनाव का विश्तार हो सकता है आवसक संसाधरों में खर्च की स्थिति बनी रहेगी सरकारी काम काज पूरे होंगे और अधिकारी ओं का संसाधरों में संभावित है साजेतारी के काम आज के लिए लावगा रहेंगे वयवाहिक मामलों के लिए आज का दीन अनुकूल रहेगा विद्यार्थियों को मेहनद कर लाव मिलेगा सवास संभंधिय आवसक सावधानी बनाए रखें साथ ही वाहन साउधानी से चलाएं मकर व्यासी के जात्मों को अपने स्वास्त पर भ्यान देना चाहिए कार योज नाय सुचारु ढंक से चलती रहेंगी सासन सक्तावा अदिकारियों का सहयोग बना रहेगा अतिरिक्त कारे भार महसूस करेंगे और कारेच्षेत्र में सहयोग मिलेगा बुद्ध प्रियस्पत्री और चंद्रमा की यूती साथ ही इन पर राहू की पंचम द्रिष्टी का होना साजेदारी में सावधानी आत्मिश्वास में उतार चड़ाव कारियों में रुकावट पत्नी के स्वास में गड़बड़ी और अपव्याय का संकेत देता है मगर वयवाईक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा अध्यान अध्यापन में सहयोग मिलेगा और संतान संबंधि दायत्र की पूर्ती होगी कुम्बरासि के जात्कों को कारेच्षत की सकरियता बनी रहेगी ब्यावसाईक उत्थान की प्रकरिया शुरू होगी और सरकारी सहयोग कायम रहेगा मगर ब्यावसाईक विकास में खर्ट संभावित है हलाकि लावजायक प्रस्ताव सामने आएंगे आपके बुद्धिक उसर से विगड़ते हुए काम भी बन सकते है किसी महिला के सहयोग से आपके प्रभाव में ब्रिध्धि होगी रुके हुए काम संबन होगी और प्रतियोगी भावना बिक्सित होगी सासर सत्ता का सहयोग बना रहेगा बिद्यातियों के लिए आज का दिन अनुकूल होगा, शिक्षा प्रतियों के दा में सफलता मिल सकती है, मगर बिरोधियों से सावधानी या प्रेक्षित है मीन राशी के जात्कों के सक्रियता और आत्मिस्वास में उतार चगाव बना रहेगा, अपने ही कामों पर संदेह की स्थिती संभावित है मगर चंद्रमा के ब्रिहस्पती के साथ नवे घर में होने से कारेच्षित की निरंतरता बनी रहेगी, बहुत प्रतिक्षित काम संपन्ध होंगे स्वाश संबंधी मामलों में सुधार मिलेगा, मगर कोई आरोप लग सकता है और साजिस के सिकार हो सकते है मगर सावधानी बनाए रखें, भावुकता और जल्दबाजी में निर्ने लेना उचित नहीं होगा संतान संबंधी चिंता लगी रहेगी, सिक्षा प्रद्योगता में परिश्रम करना पड़ेगा आर्थिक लाग सामान रहेगा, धार्मिक यात्राय संभावित हैं, देव दर्शन के योग बनते हैं, साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम नमाशिवायद